Drink clean water. कैसा पानी पीना चाहिए? साफ पानी। Tap water is safe for you. जो नल का जो पानी आता है, टैप वाटर होता है, वो कैसा होता है? यूज़ होता है, सेफ होता है यूज़ करने के लिए। Still it is advisable to to purify it. फिर भी ये एडवाइस करना करते हैं कि इसको यूज़ करने से पहले क्या करना चाहिए? पानी को प्यूरिफाई कर लेना चाहिए, डायरेक्ट फिर भी नहीं पीना चाहिए। To purify it we must boil or filter it. हमें प्यूरिफाई करने के लिए क्या करते हैं वाटर को, इसको क्या कर सकते हैं, हमें पानी को बॉयल करना चाहिए और फिर इसे छान लेना चाहिए, फिल्टर कर लेना चाहिए। Boiling water kill the boiling water kills the germs present in it. Boiling water को बॉयल करने से क्या होता है, जो इसके अंदर जो जितने भी जर्म्स होते हैं वो सब क्या हो जाते हैं, किल हो जाते हैं, वो सब ख़त्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। We should keep the water in clean and covered vessels. जो पानी, जो पीने वाला पानी होता है उस पानी को कैसा रखना चाहिए, हमें क्लीन रखना चाहिए और उसको कवर करके रखना चाहिए। Some water purifier some water purifier can be filtered directly to the taps to get potable water. कुछ पानी ऐसे, कुछ वाटर प्यूरीफायर ऐसे होते हैं जो पानी को डायरेक्ट फिल्टर करते हैं, डायरेक्ट, और वो पानी पीने के लायक हो जाता है। हम उस प्यूरीफायर से डायरेक्ट पानी को हम ले सकते हैं। उसके लिए हमें पानी को ना बॉईल करना पड़ता है, ना ही उसे वापस छानना पड़ता है, ना उसे फिल्टर करना पड़ता है। डायरेक्ट प्यूरीफाई होकर हमें पानी पीने के लिए मिल जाता है। इस टाइप का वाटर प्यूरीफायर होता है जिससे हमें डायरेक्ट पीने के लिए पानी मिलता है। वाटर इज़ स्कार्स. पानी कैसा है? पानी की कमी है। हाल पानी की क्या है? वाटर इज़ स्कार्स, पानी कम है। The earth is covered with more water than land. जो हमारी धरती है वो किससे कवर है? पानी से ज़्यादा कवर्ड है। हमारी जो अर्थ है, पृथ्वी पर सेवेंटी परसेंट पानी है और वो पानी से कवर्ड है, ज़मीन कम है। Most of the water is present in ocean and seas. ज़्यादातर पानी कहाँ पर है? ओशन में और सीज में है, समुद्र में है। ज़्यादातर पानी कहाँ पर होता है? समुद्र में होता है। But we can not use sea water पर as it is too salty. पर हम इस but we can not use seas water as it is too salty. पर हम क्या ये समुद्र के पानी को क्या हम पी सकते हैं? नहीं, क्योंकि वो पानी कैसा होता है? बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, बहुत ज़्यादा नमकीन होता है। The availability to fresh water is too scarce. जो फ्रेश वाटर है, जो पीने योग्य पानी है, उसकी कमी है। All living things depend on fresh water so we must save it. जो जितने भी जो लोग ज़िंदा हैं, जो भी लिविंग थिंग्स है, वो कैसे पानी पर डिपेंड है? वो फ्रेश वाटर पर डिपेंड होते हैं। कोई गंदा पानी तो पिएगा नहीं, सॉल्टी पानी तो कोई पिएगा नहीं, तो we all are depend on fresh water, so we must save it. तो हमें क्या करना चाहिए? इस पानी को ज़्यादा से ज़्यादा सेव करना चाहिए, save water. Never leave the tap running, कभी भी नल को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। Close the tap after use, हमेशा नल को यूज़ करने के बाद प्रॉपर तरीके से बंद करना चाहिए। Do not make the water dirty, और हमें पानी को क्या नहीं करना चाहिए? पानी को गंदा नहीं करना चाहिए। We have read this chapter, so what have you learn? आपने क्या क्या सीखा? जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो ये हैं। Number one, water is our basic need. Water हमारी क्या है? एक बेसिक नीड है, आधारभूत नीड है। इसके we can not live without water. Next, we use water for many purpose. हम पानी का यूज़ अलग अलग तरीके से करते हैं। Number three, rain is the main source of water. River, lake, pond, hand pumps are other sources of water. Rain is the main source of water. पानी, बारिश पानी का मेन सोर्स है। इसके अलावा lake, pond, river, wells, hand pumps other sources पानी के लिए होते हैं। Next, water is most home come comes through taps. ज़्यादातर घरों में पानी टैप के जरिए आता है। All water is not not safe for drink. ज़्यादातर पानी, सभी पानी पीने के योग्य नहीं होता। We must drink clean water. हमें क्लीन और साफ पानी पीना चाहिए। Fresh water is too scarce, we have we must save it. और जो पानी है, पीने वाला पानी है, फ्रेश वाटर, वो कमी है, उस पानी की कमी है, so we must it we must save it. और हमें इस पानी को क्या करना है? हमें इस पानी को सेव करना है।